आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए वीगन मैंगो शेक यानि जिन दोगों को डेडी प्रड़क्स नहीं लेना है या इलर्जी है तो उनके लिए बैस्ट आप्शन है मैंने आलमंड मिल्क लिया है और वेने आदा ग्लास से थोड़ा सा जादा ले रखा है मैंगो मैंने जो मैंने कुछ स्लाइस कर लिये हैं तो सबसे पहले हम मैंगो पल्प डालेंगे और थोड़ा सा अलमंड मिल्क डाल के ब्लेंडर जार में चलाएंगे मैंगो डाल दिया है मिल्क डाल दिया है और ब्लेंड करके देखते हैं और यह देखिए कुछ इस तरह सी यह बन कर तया है हमने सारा ही मिल्क डाल दिया इसमें क्योंकि थोड़ा ही था तो ये ऐसे चरन कर लिया है हमने और देखिए क्या कलर आया है कितना बढ़िया ये लग रहा है बच्चे बड़े सब खुशो के पीएंगे यानि पूरा ग्लास बन गया ये भर के हैंना और अब हम गार्निश कर कर तैयार होता है तो आप बनाईए इसको ट्राइ कीजिए मुझे बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में बेल इकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अबडिर साब तक आती रहें थैंक्यू सो मुझ वाचिक में